तो आ गए आप लोग। हम्म? चलिए शुरू करते हैं। chakachak chakachak हूँ मैं, हाय chakachak chakachak है तू। हेलो दोस्तों, welcome to R N K. आशा करती हूँ आप सब तो होंगे ही chakachak और हम तो हैं ही chakachak. तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे इस चैनल पे हम हर एक तरीके की बुक के बारे में बताते हैं, उनके content से लेकर उनके Price तक ए टू जेड सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ इस चैनल पे मिलती है। और ये जो बुक है वो स्वदेशी केंद्र द्वारा Rajiv Dixit ji को समर्पित की गई हुई है। जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, संपूर्ण ayurveda राजीव भाई द्वारा दिए गए चिकित्सा के व्याख्यानों से प्राप्त प्रेरणा पर आधारित। तो जो भी वो बताते थे कि हम कैसे घर की चीज़ों से ही खुद को ठीक कर सकते हैं, और हालांकि आज के आजकल हम लोग कोई भी दवा नहीं खाना चाहते हैं, तो हम कैसे ही अपने घर की चीज़ों से खुद को ठीक कर सकते हैं। और बहुत ही शॉर्ट में और बहुत ही अच्छे से इसको सब दिया गया है इस किताब में। तो चलिए इसके content देख लेते हैं हम लोग। हाँ, और इसकी Price है वन सेवेंटी नाइन। और देखते हैं आगे इसके content क्या हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें हर एक चीज़ बताई गई है कि भोजन पकाने का नियम कैसा होना चाहिए, बचपन की दिनचर्या, जवानी की दिनचर्या, बुढ़ापे की दिनचर्या, उपवास का नियम और शारीरिक मुद्राओं का नियम। और इसमें ये देखिए आप, मधुमेह का भी दिया हुआ है और रात में नाक बजना, तो हर एक चीज़, मतलब कोई भी चीज़ मुझे नहीं लगता इसमें छूटी होगी। और जैसे कि आजकल सर्दियों में sardi खांसी jhukham तो बहुत ही लोगों को कॉमन होता है, तो इस बुक के द्वारा हम लोग उसको पढ़ के घरेलू चीज़ों से अपना sardi खांसी jhukham भी ठीक कर सकते हैं। हाँ, और मैं एक ये बता दूं कि इस बुक में थोड़े से वर्ड्स एरर हैं कई जगह काफ़ी, बट ठीक है, इतने भी नहीं हैं, आप समझ जाओगे। और जैसा कि यहाँ एक देख रहे हैं बहुत सुंदर सा कोटेशन लिखा हुआ है, माना कि गुल को गुलशन ना कर सकेंगे हम, पर कर देंगे कुछ कांटे कम, जिस राह से गुजरेंगे हम। को लिखा है स्वदेशी भारत जी ने। और ये इसकी भूमिका दी हुई है यहाँ पर। चलिए इस बुक के अंदर का भी देख लेते हैं। जैसे दांतों का रोग आप देख रहे हैं, नाक के रोग, दांत में कीड़े ना लगे उसके लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी बुक है, आप लोग चाहें तो इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं।
अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे आप लोग को ये ईज़िली से मिल जाएगी। तो चलिए ख़त्म करते हैं आज की ये वीडियो यहीं पर। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए। अगर आपको ऐसी ही और अच्छी अच्छी किताबों के बारे में जानकारी चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं उस किताब का रिव्यू ज़रूर दूँगी। तब तक के लिए आप लोग stay healthy and stay fit.